गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मेरा नाम शिवानी है और मैं shikhram institute के इस यूट्यूब चैनल पे आपका welcome करती हूँ। तो आज हमारी जो क्लास है वो होने वाली है business studies class 12 की। ये जो क्लास रहेगी वो एमपी बोर्ड स्टूडेंट्स के लिए रहेगी और जो इसका मीडियम रहेगा वो रहेगा बाइलिंगुअल। अब ये जो लेक्चर है इसके अंदर हम सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कवर करने वाले हैं जो आपके बोर्ड एग्जाम्स में पूछे जाने चाहिए। अब क्योंकि आपका सिलेबस एक बार पूरा कंप्लीट हो चुका है, सारे चैप्टर्स आपने पढ़ लिए हैं, अब प्रॉब्लम आती है कि कैसे लर्न करें। तो इसके लिए हमने जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है, यानी कि ऐसे क्वेश्चंस जो रिपीटेटिव एग्जाम से पूछे जाते हैं उनको निकाला है और उसी उन्हीं क्वेश्चन के बारे में आपको बताएंगे। क्वेश्चन के साथ साथ में मैं ब्रीफ में आप लोगों को आंसर के बारे में भी बताऊंगी। तो चलिए बिना किसी देरी के ये क्लास शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है हमारा लिमिटेशंस ऑफ प्लानिंग। तो लिमिटेशंस ऑफ प्लानिंग, पहले हम समझते हैं कि what is planning. Planning वो होता है जिसके अंदर हम ये डिसाइड करते हैं कि हमें को क्या काम करना है, कब करना है और कैसे करना है। What is to be done, how how is to be done and who is going to do this और परफॉर्म this job. ठीक है, अब इसकी लिमिटेशंस क्या होती है। सबसे पहला पॉइंट है फ्यूचर अनसर्टेनिटी, क्योंकि हमें पता है कि जो प्लानिंग की जाती है वो फ्यूचर के लिए की जाती है और फ्यूचर का कोई भरोसा नहीं है, इसलिए प्लानिंग क्या हो जाती है, फ्यूचर मतलब फ्यूचर अनसर्टेनिटी की वजह से कभी कभी फेल हो जाती है। तो पहला पॉइंट आपको समझ में आया होगा, फ्यूचर अनसर्टेनिटी। सेकंड पॉइंट है एक्सपेंसिव प्रोसेस, क्योंकि प्लानिंग करने के टाइम पे जब भी कोई बड़ी कंपनी प्लानिंग करती है तो उसको क्या चाहिए होती है, एक टीम चाहिए होती है। इसके अलावा कोई भी छोटी बड़ी कोई भी कंपनी हुई वो एक टीम के अंदर काम करती है और वो टीम को क्या करना पड़ता है, उसकी कंपनी की पूरी प्लानिंग करनी पड़ती है। तो जो कि एक एक्सपेंसिव प्रोसेस है, क्योंकि उनको सैलरी देना अलग से एक टीम को, वो काफ़ी अलग चीज़ हो जाती है और जो एक्सपेंसिव और इसके अंदर बहुत सारा टाइम भी लगता है। तो ये सेकंड पॉइंट हमने समझा कि it is a expensive process. Third point है लैक ऑफ रिक्वायर्ड इन्फॉर्मेशन, क्योंकि हम जो प्लानिंग करते हैं वो अभी हम प्रेजेंट में होकर के कर रहे हैं और फ्यूचर के बारे में हमें ज़्यादा कुछ इन्फॉर्मेशन नहीं है, हम फॉरकास्ट करके करते हैं ना प्लानिंग, तो जो इन्फॉर्मेशन होती है वो हमारे पास में काफ़ी सीमित होती है, that is a lack of information. Fourth point है हमारा that is lack of flexibility, क्योंकि एक बार अगर प्लान बन गया तो हम छोटे छोटे चेंजेस तो कर सकते हैं उसके अंदर, लेकिन बड़े चेंजेस करना पॉसिबल नहीं है, इसलिए ये फ्लेक्सिबल थोड़ा कम होता है। And the last point is limited scope. Limited scope क्यों है? क्योंकि जो प्लानिंग है वो हर केस में हम अडॉप्ट नहीं कर सकते, क्योंकि ये जो इसके अजम्पशंस हम लगाते हैं वो फ्यूचरिस्टिक होते हैं। ठीक है, तो और जो फ्यूचर है वो बहुत ही फास्ट चेंज होता है। जैसे हम एग्जांपल लेते हैं कोरोना का, तो कैसे कैसे चीज़ें जिन्होंने भी प्लानिंग करी हो कोरोना से पहले वो कैसे एकदम से चेंज हो गई, क्योंकि उन्होंने उन्हें lack on lack of information थी। ठीक है, उनको पता नहीं था कि कोरोना जैसी कोई बीमारी आएगी। इसके अलावा उनका फिर पैसा भी खर्च हुआ प्लानिंग करने में, फ्यूचरिस्टिक थी तो इसलिए फ्यूचर जैसे ही बदला वैसे ही उनकी प्लानिंग क्या हो गई, फेल हो गई। तो ये सारे पॉइंट्स हमारे इसके अंदर कवर हो गए।
पांच पॉइंट्स है इसके अंदर, आप कोई भी चार पढ़ सकते हो। वैसे चार मार्क्स का क्वेश्चन आता है, चार से पांच पॉइंट आप अगर लिखते हो तो दैट इज वेरी सफिशिएंट। तो हमने पांच पॉइंट पढ़े, future uncertainty, expensive process, lack of flexibility, lack of information and last is limited scope. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के आगे बढ़ते हैं। सेकंड क्वेश्चन है आपका ऑब्जेक्टिव ऑफ प्लानिंग। अब ऑब्जेक्टिव का मतलब क्या होता है? हमारा मकसद। हम प्लानिंग क्यों करते हैं? कोई भी कंपनी या फिर कोई भी इंडिविजुअल प्लानिंग क्यों करता है? सबसे पहले तो अपना ऑब्जेक्टिव सेट करने के लिए। अगर मुझे कोई भी गोल अचीव करना है तो मुझे अपना ऑब्जेक्टिव तो क्लियर रखना पड़ेगा ना कि मुझे ये चीज़ चाहिए, उसके लिए मैं प्लानिंग करूँगी। तो हमारे ऑब्जेक्टिव को क्लियरली हम डिफाइन कर सकें, ठीक है, हम जो भी चाहते हैं हम उसको इन अ प्रैक्टिकल मैनर उसको अप्लाई कर सकें, इसलिए हम क्या करते हैं, सबसे पहले प्लानिंग हम करते हैं ताकि हमारे ह्यूमन और फिजिकल दोनों एफर्ट क्या हो, हमारे गोल के तरफ जाके अचीव हो। सेकेंड पॉइंट है डिसीजन मेकिंग। हमारा अगर प्लानिंग अच्छे से हम कर रहे हैं, अगर हम प्लानिंग कर रहे हैं तो हमें डिसीजन लेने में आसानी होती है। अगर हमें पता है कि हमें कौन सा काम किससे करवाना है, कब करना है, कैसे करना है, तो हमको डिसीजन लेने में ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी, है ना। वहीं पे अगर हमें नहीं पता कि हम क्या करना है, कैसे करना है, किससे करना है, खुद करना है, किसी और से करवाना है, तो वहाँ पे हमें बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन क्रिएट होगा कि हम ये करें या ये करें। दो ऑप्शंस हमेशा हमारे पास में आएंगे। तो डिसीजन मेकिंग को ईजी करने के लिए हम प्लानिंग करते हैं, सेकंड पॉइंट। थर्ड पॉइंट है अचीवमेंट ऑफ गोल्स। जो भी हमारे गोल जो हमने पहले से डिसाइड कर ली करके रखे हैं कि ये हमें चाहिए, तो अगर हम प्लानिंग करते हैं ना तो वो जो गोल के अचीव होने के जो चांसेस होते हैं वो बढ़ जाते हैं, है ना। आप अभी ट्वेल्थ दे रहे हो तो ट्वेल्थ में अगर आपने प्लानिंग के हिसाब से पूरी पढ़ाई करी होगी तो आपको जो चांसेस, आपके जो चांसेस है अच्छे मार्क्स अचीव करने के वो बढ़ गए होंगे। वहीं पे कुछ ऐसे स्टूडेंट्स होंगे जिन्होंने कोई प्लानिंग नहीं करी तो उसमें उनके कुछ सब्जेक्ट बच भी गया होगा, सिलेबस बच गया होगा, फिर वो थोड़े हड़बड़ाहट में कर रहे होंगे तैयारी। तो जो हमारे अचीवमेंट ऑफ गोल्स है उसको करने में हमारी प्लानिंग मदद करती है। इसके अलावा जो हमारी रिस्क होती है, जो भी कोई भी ऐसी चीज़ आपदा जो हमारे फ्यूचर में होने वाली है वो हम पहले से अज्यूम कर लेते हैं प्लानिंग करते टाइम कि ऐसा अगर हम जैसे अलग अलग तरह की प्लानिंग होती है, हमारी शॉर्ट टर्म होती है, मीडियम टर्म होती है, लॉन्ग टर्म होती है, तो उसमें अलग अलग बेसिस में हम पहले डिसाइड कर लेते हैं कि हमें क्या क्या प्रॉब्लम्स आगे फेस करना पड़ सकती हैं। तो वो जो प्रॉब्लम्स होती हैं वो हमारी हम क्या कर सकते हैं, कम कर सकते हैं, रिस्क को हम प्लानिंग करके क्या कर कर सकते हैं, हम मिनिमाइज कर सकते हैं। ख़त्म नहीं कर सकते, कहीं पे भी ऐसा था कि अगर आप क्या रिस्क ख़त्म कर सकते हो तो नहीं कर सकते, आप रिस्क को क्या कर सकते हो, मिनिमाइज कर सकते हो। इसके बाद में जो इन्फॉर्मेशन, जब भी हम कोई भी गोल डिसाइड करते हैं या कोई भी टास्क करते हैं तो प्लानिंग जब हम करते हैं ना तो हम बहुत सारी इन्फॉर्मेशन गैदर करते हैं।
जब इंफॉर्मेशन गैदर करते हैं तो उससे हमारा जो एम होता है वो और क्लियर होता है और हमें उसको अचीव करने में मदद मिलती है। तो प्लानिंग हमें पांच चीज़ों में मदद करती है। सबसे पहले हमारा गोल सेट करने में, दूसरा हमारे डिसीजन लेने की पावर को बढ़ाने में, तीसरा हमारा गोल्स को या फिर एम को अचीव करने में, चौथा हमारे रिस्क को मिनिमाइज करने में और पांचवा हमारे हमें इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करने में। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री है difference between policy and procedure. Policy और प्रोसीजर में क्या डिफरेंस है? अब पॉलिसी क्या होती है? सबसे पहले आप जब भी डिफरेंस बिटवीन लिखेंगे आप बेसिस ज़रूर लिखेंगे और बेसिस में आ, हमेशा कोशिश करें कि मीनिंग ज़रूर लिखें। जो भी आपका डिफरेंस पूछा है उन दोनों की मीनिंग आप लिखिए। तो सबसे पहले हम मीनिंग ही देखते हैं। पॉलिसी का मतलब क्या होता है? ये एक जनरल गाइडलाइन होती है। ठीक है, कैसी गाइडलाइन होती है? जनरल गाइडलाइन होती है। और ये किस चीज़ की जनरल गाइडलाइन होती है? क्या आपको डिसीजन लेना है उसकी और क्या आपकी सोच है। जो भी कंपनी है उसकी थिंकिंग और उसके डिसीजन मेकिंग की एक जनरल गाइडलाइन होती है पॉलिसी। और प्रोसीजर क्या होता है? प्रोसीजर एक ऑपरेशनल गाइडलाइन होती है, मतलब काम करने की, कैसे आपको काम करना है, ठीक है, उसकी क्या होती है प्रोसीजर, सॉरी प्रोसीजर उसकी गाइडलाइन होती है। ओरिजिन क्या है इसका? इसका जो ओरिजिन है मतलब पॉलिसी कहाँ से आई है? जब भी हम कंपनी के ऑब्जेक्टिव बनाते हैं या डिसाइड करते हैं कि कंपनी का क्या मकसद है, कंपनी को किस तरफ जाना है, तो हम क्या करते हैं, उसकी पॉलिसी बनाते हैं। और जब भी कोई पॉलिसी बनती है तो उसका फिर क्या बनता है, एक प्रोसीजर बनता है कि काम जो भी होगा वो किस तरीके से होगा। ठीक है, मीनिंग ओरिजिन क्लियर है। थर्ड है लेवल। तो देखिए तीन तरह के लेवल है, टॉप, मिडल एंड लोअर। तो पॉलिसी मेकिंग का जो काम होता है वो कौन करता है? टॉप लेवल करता है। और प्रोसीजर का जो काम होता है वो कौन करता है? दे आर फॉलोड बाय या lead by the top sorry middle level and the lower level. अब आते हैं स्कोप पे, क्योंकि पॉलिसी एक बड़ा टर्म है, ठीक है, ये हमारी कंपनी के जितने भी जनरल गाइडलाइंस है उसको शो कर रही है, तो इसका ऑब्वियस सी बात है कि जो स्कोप है वो काफ़ी ब्रॉड होता है, जनरल होता है और फ्लेक्सिबल होता है। अब फ्लेक्सिबल क्यों है? क्योंकि देखिए टाइम के साथ साथ में बहुत सारी चीज़ें चेंज होती है इन्वायरमेंट में, तो अब उसके हिसाब से क्या होता है, कंपनी को अपनी पॉलिसीज में कुछ चेंजेस करना पड़ता है, तो ये फ्लेक्सिबल होता है, इसको हम चेंज कर सकते हैं according according to the requirement of the organisation. But procedure का ऐसा नहीं होता। प्रोसीजर कैसा होता है, डिटेल होता है, उसमें स्पेसिफिकेशन होते हैं कि ये काम इस इस तरीके से ये होगा, ये तर, ये प्रोसीजर फॉलो होगा, और वो काफ़ी रिजिड होता है, उसको वैसे के वैसे ही जो भी एम्प्लॉयज़ हैं या फिर जो भी स्टाफ है उसको फॉलो करना पड़ता है। थर्ड है, ये जो ये एक तरह जो पॉलिसी है वो ऑब्जेक्टिव और परफॉर्मेंस के बीच में एक तरह के ब्रिज का काम करता है। जो भी आपके ऑब्जेक्टिव्स हैं, जो भी आपके मकसद हैं और जो आपकी परफॉर्मेंस है उसको मिलाने का, कि आपके ऑब्जेक्टिव को आपके अचीवमेंट या फिर प्रोग्राम रीच करे, सॉरी परफॉर्मेंस रीच करे, उसमें आपकी पॉलिसी हेल्प करती है।
और जो भी आपकी एक्टिविटीज और आपके रिजल्ट के बीच में ब्रिज का काम प्रोसीजर करता है। ठीक है, तो आपको ये याद रखना है, ऑब्जेक्टिव और परफॉर्मेंस के बीच में ब्रिज कौन बनेगा, पॉलिसी, और जो प्रोसीजर होता है वो एक्टिविटीज और रिजल्ट के बीच में ब्रिज का काम करता है। लास्ट है एटीट्यूड, मतलब आपका हो सकता है रिप्रेजेंटेशन। तो ये किसको रिप्रेजेंट करता है, ये आपका मैनेजमेंट एटीट्यूड को रिप्रेजेंट करता है। It represent the expression of management attitude regarding the specific issue. जो भी मैनेजमेंट है उसका किसी स्पेसिफिक इशू पे क्या रिएक्शन होना चाहिए, क्या एक्सप्रेशन होना चाहिए, वो पॉलिसी बताती है। और ये systematic manners of the handling of the routine task, ये क्या है, एक तरीके से एक सिस्टमैटिक मैनर है कि कोई भी काम को आपको किस तरीके से करना है, किस तरीके से आपको सीक्वेंस बाय सीक्वेंस करना है, वो आपको प्रोसीजर बताता है। क्वेश्चन नंबर फोर्थ हमारा है what sorry meaning of programme and budget. और प्रोग्राम और बजट का क्या मतलब है। तो पहले हम प्रोग्राम समझते हैं। तो प्रोग्राम क्या है, It is an outline of plans of work to be performed in proper sequence with a view to achieving specific objective. It comprises a step-by-step approach to guide the action necessary to reach out the predetermined goal. Program क्या होता है, ये हमारे प्लान की एक आउटलाइन है। ठीक है, इसके अंदर हम प्रॉपर सीक्वेंस बताते हैं कि ये किस तरीके से काम को करना है, फर्स्ट स्टेप क्या करना है, सेकंड स्टेप क्या करना है। तो एक, एक स्टेप बाय स्टेप अप्रोच है, ठीक है, जो कि हमारे प्रीडिटरमाइंड गोल्स को अचीव करने के लिए लिया जाता है। फिर से समझते हैं प्रोग्राम क्या है। Programme is a outline of a plan. Plan का क्या है, आउटलाइन है। इसके अंदर प्रॉपर सीक्वेंस दिया जाता है जो भी हमको काम करना है, with a view of with a view to achieving your specific goals. और इसके अंदर हमारे स्टेप बाय स्टेप अप्रोच होते हैं ताकि हमारे जो भी प्रीडिटरमाइंड गोल्स हैं उसको एक्शंस में ला करके उस ऑब्जेक्टिव को अचीव कर पाए। इसके अंदर बहुत सारी चीज़ों का कॉम्बिनेशन होता है। इसके अंदर policy, procedure, rules, budget, task, ये सब कुछ आपके प्रोग्राम में आते हैं। इसके बाद में आते हैं सेकेंड हमारे डेफिनेशन पे, जो कि है बजट। बजट एक सिंगल यूज प्लान होता है। जैसे आ, कोई भी इवेंट है या कोई भी प्रोग्राम है, उसके लिए हमें क्या करना पड़ता है, कुछ आ, हमारा स्पेंडिंग कैपेसिटी डिसाइड करनी पड़ती है, ठीक है, कि हम इस प्रोजेक्ट में या इस प्लान में कितना स्पेंड कर सकते हैं, वही हमारा बजट कहलाता है। ठीक है, जो बजट होता है वो सिंगल यूज प्लान होता है। क्यों? क्योंकि वो एक बार के लिए होता है, है ना। आज आपके घर में शादी है तो आप एक बजट बनाओगे, वो वो आपकी वो शादी आपकी कंप्लीट हो गई तो फिर वो वो जो बजट आपका बनाया था वो खत्म हो गया, फिर आप कोई नया इवेंट होगा तो नया चीज़ करोगे। इसलिए सिंगल यूज होता है, इसको हम बार बार यूज़ नहीं करते और इसको हम टर्म्स में या या फिर बोल सकते हैं न्यूमेरिकल वैल्यूज में एक्सप्रेस करते हैं, इसलिए इसको हम न्यूमेरिकल प्लान भी बोलते हैं। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, इसके फीचर्स हम देख लेते हैं। It is prepared in advance. Obviously बात है कि जो बजट होगा वो हम किसी भी चीज़ को करने से पहले, किसी भी प्रोग्राम को परफॉर्म करने से पहले बनाएंगे। इसके अलावा ये हमेशा फ्यूचर के लिए बनेगा और हमेशा इसकी जो इसको जब हम एक्सप्रेस करेंगे तो हम क्वांटिटेटिव टर्म्स में ही करेंगे, न्यूमेरिकल वैल्यूज में करेंगे।
अब आते हैं मीनिंग ऑफ प्लानिंग। ये मैंने आपको पहले क्लियर किया था कि मीनिंग ऑफ प्लानिंग क्या है, जो भी आपको करना है, ठीक है, जो भी आप जहाँ आज जहाँ पर हो और आपको जहाँ जाना है उसकी जो पूरी प्लानिंग, उसकी जो पूरी स्ट्रेटजीज होती है वो प्लानिंग होती है, ठीक है। It is the bridge what we are today and where we want to go. आज हम आज क्या हैं और हमें कहाँ जाना है उसकी पूरी तरह से जो एक बोल सकते हैं एक रोड मैप बनता है, एक ब्रिज बनता है, उसी को हम प्लानिंग बोलते हैं। प्लानिंग में हमें कौन सी चीज़ कैसे करनी है, किसके द्वारा करवानी है और उस टास्क को करने के लिए क्या क्या चीज़ें रिक्वायर्ड होगी, सब हमारी प्लानिंग के अंदर इंक्लूड होती हैं। ये एक तरह की मेंटल एक्टिविटी है एंड जो भी हम एक्शन करते हैं उसके पहले हम सोचते हैं। प्लानिंग में बेसिकली होता है जो लोग बिना प्लानिंग के काम करते हैं, बिना कोई भी प्लान नहीं होता, वो लोग बिना सोचे समझे कोई भी टास्क कर देते हैं। लेकिन प्लानिंग जब हम कर रहे हैं तो पहले हम सोचते हैं कि जो भी हम ये करने वाले हैं इसके क्या प्रोज एंड कॉन्स होंगे, उसके बाद में हम उसको परफॉर्म करते हैं। तो planning is just a bridge between the what we are today and where we want to go, and it is concerned with the things like what the, uh, what should we do to achieve the certain task, uh, any certain at any task. So what is to be done, how it is, how is to be done and who is to going, who is going to do it. ये सारे फैक्टर्स हमारे प्लानिंग के अंदर आते हैं। ये हमारे पांच क्वेश्चन कवर हो गए। ऐसे हम पांच पांच क्वेश्चन की सीरीज आपको देते रहेंगे, आप इसको रिवाइज कीजिए। तब तक के लिए टाटा, गुड बाय। ये डिस्चार्ज हो रहा है, पांच क्वेश्चन हो गए डिस्चार्ज।